सोहरा बुद्दीन और तुलसी प्रजापती एंकाउंटर मामले में शुक्रवार को मुंबई की CBI कोट द्वारा सभी 22 आरोपियों को बरी कर दिया गया। वर्ष 2005 के इस मामले में ये 22 लोग मुकदमे का सामना कर रहे थे। इनमें जाधा तर पुलिस कर्मी है। कोट के इस फैसले पर पूर्व IPS, अधिकारी और गुजरात पुलिस के ततकालीन डीजी वंजारा ने शुक्रवार को दावा किया कि अगर गुजरात ATS सोहरा बुद्दीन को नहीं मारती तो वह ततकालीन मुख्यमंजरी नरेंद्र मोदी की हत्या कर सकता था। आज या साबित हो गया है कि मैं और मेरी टीम सही थी, हम सच के साथ खड़े थे। इस एंकाउंटर केस में पूर्व आरोपी रहे वंजारा ने कहा कि यदि गुजरात पुलिस या मुट्भेर ना होती तो पाकिस्तान नरेंद्र मोदी की हत्या करने की साज़िश में काम्याब हो जाता और गुजरात एक और कश्मीर बन जाता। वंजारा ने कहा गुजरात आंद्रपदेश और राजिस्थान पुलिस को गुजरात की बीजेपी सरकार और केंद्र की कॉंग्रेस सरकार की राजनीतिक लड़ाई के बीच में बली का बक्रा बनाया गया था। गये थे जिनका उद्देश गुजरात के तदकाली मुख्य मंत्री नरेंद्र मोधी की हत्या करना था। वंजारा को CBI की स्पेशल कोर्ट ने तीन साल पहले बरी कर दिया था। उन्हेंने कहा कि राश्र व्रयोधी तद्वों ने आतंकवादी समूहों की सहायता और इमांदार पुलिस अधिकारियों को परिशान करने के लिए वास्तविक मुझभेड की घटनाओं को नकली में बदलने की कोशिश की थी। सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।